Hello friends, welcome to Fateh classes. Friends, जो अपना टॉपिक चल रहा था वो चल रहा था health and nutrition. इसके part first and part second के बारे में हमने कंप्लीट डिस्कशन कर लिया। आज जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे पार्ट थर्ड के टॉप 25 क्वेश्चंस के बारे में, जो एग्जाम में पूछे गए थे और आने वाली एग्जाम में भी पूछे जाएंगे फ्रेंड्स। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलते रहे फ्रेंड्स। तो बात करेंगे पार्ट थर्ड के टॉप 25 क्वेश्चंस के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट है मीनामाता रोग किसके द्वारा पानी के प्रदूषण से फैलता है? ऑप्शन डी पारा अपना सही आंसर है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है? ऑप्शन बी घेंगा रोग, जिसको गलगंड रोग भी बोलते हैं, जो आयोडीन की कमी के कारण हो जाता है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिल का दौरा किस कारण से होता है? ऑप्शन सी हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी के कारण दिल का दौरा हो जाता है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पौधों और जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संचित होते हैं? ऑप्शन सी क्रमशः स्टार्च और ग्लूकोज की फॉर्म में संचित होते हैं फ्रेंड। फ्रेंड्स बात करते हैं स्टार्च के बारे में, जो मान चावल में बहुत ही अधिक पाया जाता है। इसका जो रासायनिक सूत्र है वो है C six S ten O five और स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है फ्रेंड। बात करेंगे ग्लूकोज के बारे में, जो सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट है और यह जल में घुलनशील होता है, जल में घुल जाता है। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C six S twelve O six, जो स्वाद में मीठा और सजीवों की कोशिकाओं के लिए ऊर्जा का सबसे प्रमुख स्रोत है। फ्रेंड्स ग्लूकोज को सार, शर्करा और डेक्सट्रोज भी कहते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य के उपयोग के लिए कार्बनिक भोजन को बेहतर क्यों माना जाता है? ऑप्शन बी इसे रसायनों एवं सिंथेटिक कीटनाशकों का प्रयोग किए बिना उगाया जाता है। कार्बनिक जैसे कुछ खाद्य पदार्थों का उत्पादन होना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गाय का दूध पीले सफेद रंग का होता है, जिसका कारण उसमें निम्न में से किसकी उपस्थिति है?
ऑप्शन सी, कैसीन के साथ साथ केरोटिन उसमें पाया जाता है फ्रेंड। फ्रेंड्स, बात करेंगे कैसीन के बारे में। यह दूध में पाया जाने वाली फॉस्फोप्रोटीन है जो कैल्शियम के सीनेट के रूप में रहता है। फ्रेंड्स, कैसीन इसके अलावा सोयाबीन में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और यह सफ़ेद से पीला रंग का होता है। फ्रेंड, बात करेंगे केरोटीन के बारे में। केरोटीन एक नारंगी लाल वर्णक जिसकी उपस्थिति के कारण पौधों के अंग नारंगी लाल रंग के होते हैं। फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान एक अनुसंधान संस्थान है जो इस राज्य में स्थित है। ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश अपना सही आंसर है फ्रेंड। फ्रेंड, साथ ही साथ आप ये भी देखते रहिए कि कौन सा क्वेश्चन कौन से ईयर में और कौन से एग्जाम में पूछा गया है। ये क्वेश्चन एसएससी 2012 में पूछा गया फ्रेंड, और आने वाली एग्जाम में भी ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए प्रचुर होता है। ऑप्शन सी गाजर में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की कैलोरी आवश्यकता गर्मी की अपेक्षा सर्दियों में बढ़ जाती है क्योंकि अधिक कैलोरी आवश्यक है। ऑप्शन ए शरीर का ताप बनाए रखने के लिए सर्दियों में कैलोरी की आवश्यकता अधिक होती है जबकि गर्मियों में कैलोरी की आवश्यकता कम होती है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एनोस्मिया कहते हैं। ऑप्शन बी घ्राण संवेदना की कमी को हम क्या बोलते हैं? एनोस्मिया कहते हैं। एनोस्मिया में क्या होता है, इसमें व्यक्ति को सूंघने की शक्ति कम हो जाती है फ्रेंड, इसी को क्या बोलते हैं? एनोस्मिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्कर्वी रोग किसकी कमी के कारण होता है? Option C friends, option D होगा इसमें, विटामिन सी की कम, कमी के कारण स्कर्वी रोग हो जाता है। ऑप्शन डी होगा आंसर अपना। फ्रेंड्स, स्कर्वी रोग के बारे में हमने कंप्लीट डिस्कशन पीछे की क्लास में कर ली है, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्डन चावल, गोल्डन राइस एक प्रचुरतम स्रोत है।
ऑप्शन ए विटामिन ए अपना सही आंसर है फ्रेंड। फ्रेंड्स आपको ये भी तो पता होगा vitamin A and vitamin D पानी में अघुलनशील विटामिन है और विटामिन बी और विटामिन सी पानी में घुलनशील विटामिन है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? ऑप्शन डी 45 ग्राम अपना सही आंसर है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। ऐसे विटामिन जो वसा में घुल जाते हैं। Option B calciferol, carotene, tocopherol अपना सही आंसर है। फ्रेंड्स बात करेंगे कैल्सीफेरोल के बारे में। कैल्सीफेरोल जिसे विटामिन डी का रासायनिक नाम है, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C twenty eight H forty four O. Carotene के बारे में हमने पीछे के क्वेश्चन में पता कर लिया क्या है कैरोटीन। बात करेंगे टोकोफेरोल के बारे में। टोकोफेरोल विटामिन ई का रासायनिक नाम है। यह खून में रेड ब्लड सेल या लाल रक्त कोशिका को बनाने का काम आता है। उसी को हम क्या बोलते हैं? Tocopherol vitamin E. Next question देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहार में लवण का मुख्य उपयोग है। ऑप्शन बी भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लघु मात्रा में पैदा करना ही आहार में लवण का मुख्य उपयोग है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोलेस्ट-, कोलेस्टेरॉल है। ऑप्शन सी जंतु वसा में उपस्थित वसीय एल्कोहल क्या है? कोलेस्टेरॉल। बात करेंगे कोलेस्टेरॉल के बारे में। वह कोशिका झिल्ली का एक महत्वपूर्ण पार्ट है कोलेस्टेरॉल, जो मोम जैसा एक पदार्थ होता है और ये यकृत से उत्पन्न होता है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकित्सक परामर्श देते हैं कि हमें अपना भोजन वनस्पति घी की अपेक्षा तेल में बनाना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन ए तेल में असंतृप्त वसाएं होती है इसीलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा में उपस्थिति को रोग विज्ञान की भाषा में कहते हैं।
ऑप्शन बी ल्यूकेमिया अपना सही आंसर फ्रेंड। फ्रेंड्स ल्यूकेमिया के बारे में बात करते हैं। मुख्य रूप से ब्लड कैंसर सेल का कैंसर है। ब्लड सेल में बहुत सारे तत्व शामिल होते हैं फ्रेंड, जिनमें लाल ब्लड सेल मीन्स आरबीसी और सफेद ब्लड सेल और साथ ही साथ होता है प्लेटलेट्स। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स बात करेंगे एनीमिया के बारे में। इसको रक्ताल्प रक्ताल्पता के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स एनीमिया शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं के कारण होता है। इसके कारण शरीर के अंगों में ऑक्सीजन पहुंचना कम हो जाता है। इसी को हम क्या बोलते हैं? एनीमिया रोग बोलते हैं। फ्रेंड्स बात करेंगे एनोक्सिया क्या है। जब शरीर या मस्तिष्क को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिलता, यह हाइपोक्सिया का एक अतिरूप है। इसी को हम क्या बोलते हैं? एनोक्सिया बोलते हैं। फ्रेंड्स बात करेंगे सेप्टिसीमिया के बारे में। इसको बैक्टीरिया या रक्त विषाक्तता के रूप में जाना जाता है। यह तब होता है जब शरीर में कहीं और बैक्टीरिया संक्रमण फेफड़ों या त्वचा में होता है जो रक्त में प्रवेश करता है और जिसके कारण सेप्टिसीमिया हो जाता है। फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है पीलिया जॉन्डिस में दुष्प्रभावित होता है। ऑप्शन सी यकृत मीन्स लीवर अपना सही आंसर है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी प्रोटीन दूध में पाई जाती है? ऑप्शन बी केसीन अपना सही आंसर है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसकी कमी से रिकेट्स होता है? ऑप्शन ए विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग हो जाता है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुनैन के अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन एक शाकीय औषधि मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग की जाती है? ऑप्शन ए आर्टीथर अपना सही आंसर फ्रेंड। फ्रेंड्स बात करेंगे कुनैन के बारे में। कुनैन क्या है? एक प्राकृतिक श्वेत क्रिस्टलाइन एल्कलाइड पदार्थ होता है जिसमें ज्वर रोधी, मलेरिया रोधी, दर्दनाशक, सूजन रोधी गुण होते हैं। इसको दक्षिण अमेरिकी पेड़ सिनकोना पौधे की छाल से प्राप्त किया जाता है फ्रेंड, और ये मलेरिया के उपचार के लिए बहुत ही उपयोगी है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स समूह से संबंधित नहीं है?
ऑप्शन सी रेटिनोल अपना सही आंसर है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, घात करो और छिप जाओ नाम से विख्यात विषाणु है, कौन सा वायरस है? ऑप्शन ए आरएसवी विषाणु अपना सही आंसर है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूअरों को मानव रिहायशी क्षेत्रों से दूर रखना किसके उन्मूलन में सहायक है? ऑप्शन बी जापानी एनसेफेलाइटिस अपना सही आंसर है फ्रेंड, जापानी एनसेफेलाइटिस। तो फ्रेंड्स ये थे पार्ट थर्ड के टॉप 25 क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे गए थे और आने वाली एग्जाम में भी पूछे जाएंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में पार्ट फोर्थ के टॉप 25 क्वेश्चंस के बारे में। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में health and nutrition के पार्ट फोर के क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड थैंक यू।